हेलो बच्चों, exam study and preparation channel पर आपका स्वागत है। और जैसा कि हमने कहा था, जब भी कोई नई न्यूज़ आएगी हम आपके सामने ज़रूर लेकर आएंगे। तो यह जो नई न्यूज़ आई है, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश का यह एक आदेश है और यह आदेश 12 नवंबर 2020 की स्थिति का है। और इस आदेश में लिखा है, जो कि इसका विषय है कि शासकीय शालाओं के कक्षा- 9वीं से 12वीं के विद्यार्थियों का रिवीजन टेस्ट। तो इसका यह मतलब है बच्चों कि कक्षा- 9वीं से 12वीं के सारे विद्यार्थियों का टेस्ट होने वाला है और यह जो टेस्ट होने वाला है इसका बहुत महत्व रहेगा। हो सकता है इसका महत्व सिक्स मंथली या छह माही परीक्षा के बराबर रहे और इसके जो नंबर है वह आपकी वार्षिक परीक्षा में जुड़ेंगे। तो यहाँ पर ये बताया गया शुरुआत में, में कि जो अभी बच्चों की पढ़ाई हो रही है वो जी डिजीलैब, मध्य प्रदेश दूरदर्शन, हमारा घर हमारा विद्यालय और ऐसे विद्यार्थी जिनके पास डिजिटल साधन उपलब्ध नहीं है उनके लिए ग्राम पंचायत में भी व्यवस्था की गई है। और इसके अलावा 21 सितंबर 2020 से कक्षा- 9वीं से 12वीं के स्कूल आंशिक रूप से खोल दिए गए हैं और विद्यार्थी को अपने अभिभावकों की लिखित सहमति से, बच्चों अभिभावकों की लिखित सहमति से पढ़ाई में आने वाली समस्याओं के समाधान हेतु शाला में उपस्थित होने और शिक्षकों से मार्गदर्शन प्राप्त किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। इस प्रकार ऑनलाइन कक्षाओं का संचालन किया जा रहा है। अब आगे बताया गया है कि उपरोक्त माध्यमों से विद्यार्थियों द्वारा किए गए अध्ययन की रिवीजन टेस्ट दिनांक 20 नवंबर से आरंभ होकर 28 नवंबर 2020 2020 तक होंगे और उसके लिए यहाँ पर विमर्श पोर्टल पर आपके जो प्रश्न पत्र अपलोड होंगे और विषयवार प्रश्न पत्र आपकी शालाओं में डाउनलोड हो जाएंगे। इसके लिए आपको सूचित भी किया जाएगा। और आगे बताया गया है कि दिनांक 20 नवंबर से 28 नवंबर तक कराए जा रहे रिवीजन टेस्ट सभी विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य होंगे। ठीक है बच्चों, मेन बात यह कि सभी बच्चों के लिए अनिवार्य है टेस्ट। इस टेस्ट में विद्यार्थी किताबों के साथ प्रश्न पत्र हल कर सकेंगे। यदि विद्यार्थी चाहे तो वे घर में बैठकर भी प्रश्न पत्र हल करके ला सकेंगे। जो विद्यार्थी घर से टेस्ट करके लाना चाहते हैं वे अगले दिन आकर उत्तर पुस्तिका जमा करके उस दिन का पेपर ले जा सकेंगे, ऐसा इसमें लिखा हुआ है बच्चों। जहाँ विद्यार्थी शाला में परीक्षा देंगे वहाँ प्राचार्य और शिक्षक आपके सोशल डिस्टेंसिंग का और कोविड कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव का ध्यान रखेंगे और इस रिवीजन टेस्ट का रिकॉर्ड उसी तरह रखा जाएगा जिस तरह अर्धवार्षिक परीक्षा का रखा जाता है। इससे हम समझ सकते हैं कि इस टेस्ट का महत्व अर्धवार्षिक परीक्षा की तरह है और इस टेस्ट के अंक वार्षिक परीक्षा परिणाम में सम्मिलित किए जाएंगे। अतः गंभीरतापूर्वक आपको यह टेस्ट देना है। शिक्षकों द्वारा 30 नवंबर तक विद्यार्थियों की कॉपी जांच कर विद्यार्थियों का 30 नवंबर 2020 को उनकी कॉपी दिखाई जाएगी। ठीक है, आपको कॉपी भी 30 नवंबर को दिखाई जा सकती है और जो भी त्रुटि आप करोगे वो आपको वापस से समझाया जाएगा। इस प्रकार यह जो टेस्ट है यह बहुत महत्व रखेगा। इस टेस्ट के जो परिणाम होंगे वो 5 दिसंबर तक पोर्टल पर अपलोड हो जाएंगे और इस टेस्ट के लिए समय सारणी, प्रश्न पत्र और टेस्ट हेतु पाठ्यक्रम भी दिया गया है। तो बच्चों यहाँ पर जो है समय सारणी दे रखी है जो कि कक्षा- 9वीं और 10वीं के लिए है। यह आप पोस्ट करके भी देख सकते हो, आप, आप उतार भी सकते हो या फिर आपके विद्यालय में भी उपलब्ध हो जाएगी। तो ये जो टेस्ट है नौ, कक्षा- 9वीं और 10वीं के लिए इनका समय है 10 से 12 का समय है और यह 20 नवंबर, ठीक है बच्चों, 20 नवंबर शुक्रवार को गणित का पेपर है। उसी तरह बाकी सारे पेपर भी यहाँ पर दे रखे हैं, आप आसानी से इनको देख सकते हो। और उसके बाद कक्षा 11वीं और 12वीं के लिए यहाँ पर टाइम टेबल दे रखा है जो कि 20 नवंबर से शुरू हो रहा, शुक्रवार से ही ग्यारहवीं और बारहवीं का भी। तो पॉज करके आप देख लो कि कौन-कौन से विषय कौन से दिनांक को आपकी उसका टेस्ट होगा। और यह टेस्ट बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, हम इससे समझ ही गए हैं। इसका महत्व अर्धवार्षिक परीक्षा की तरह ही होने वाला है। आपको ये टेस्ट अच्छे से देना है। अब आगे यहाँ पर दे रखा है प्रश्न पत्रों की सूची दे रखी है कि 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं में कौन-कौन से पेपर होंगे, तो सारे ही होने वाले हैं। ठीक है, आपके जो जो भी विषय हैं, आपके जिस कक्षा में जो भी विषय हैं उन सारे विषयों का टेस्ट होगा ही, क्योंकि यहाँ सारे ही विषय दे रखे हैं। आप पॉज करके इनको देख भी सकते हो, जिसका जो विषय नहीं है उसका टेस्ट नहीं होगा, जो विषय आप पढ़ रहे हो उसका टेस्ट होगा। और यहाँ पर 11वीं और 12वीं के शाला स्तर पर तैयार किए जाने वाले प्रश्न पत्रों की सूची भी दे रखी है कि कुछ प्रश्न पत्र जो है विमर्श पोर्टल पर अपलोड नहीं होकर केवल शाला स्तर पर तैयार होंगे, तो उसके जो सूची यहाँ दे रखी है, तो इसमें तो आपके अधिकतर क्या विषय नहीं होंगे, आपके जो विषय उनके टेस्ट पेपर होंगे। विमर्श पोर्टल पर लोड। और उसके बाद यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ पर आपका जो पाठ्यक्रम आने वाला वो दे रखा है, जैसे कक्षा- 9वीं हिंदी में गद्य में 1 और 2 पाठ आएंगे और पद्य में पाठ 9 10 तथा ब्रिज कोर्स आएगा। तो कक्षा- 9वीं में ब्रिज कोर्स बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदी, अंग्रेजी और गणित में ब्रिज कोर्स का बहुत कुछ भाग आने वाला बच्चों, तो वो आपको अच्छे से करना है। और वैसे भी कक्षा- 9वीं में जो त्रैमासिक परीक्षा होती थी वो ब्रिज कोर्स पर ही आधारित होती थी। तो उसके बाद ये अर्धवार्षिक परीक्षा, तो इसमें कुछ कोर्स तो आपके पाठ्यक्रम का जो अभी आप पढ़ रहे हो और जो लगभग आधा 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 जो कोर्स होगा वह ब्रिज कोर्स से ही आएगा। उसी प्रकार दसवीं का भी दे रखा है, जिसे दसवीं हिंदी में दे रखा है। गद्य, पद्य और सहायक वाचन में से कितने कितने लगभग तीन तीन पाठ दे रखे हैं। अंग्रेजी में अध्याय एक से छः तक दे रखा है, ठीक है। संस्कृत में दो से सात तक दे रखा है। इस तरह से यहाँ पे कोर्स दे रखा बच्चों, आप देख सकते हो या फिर आप अपने विद्यालय में भी जाकर इसका पता कर सकते हो। और रिवीजन टेस्ट हेतु विषयवार पाठ्यक्रम विवरण या कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए दे रखा है। तो ग्यारहवीं और बारहवीं में आपका कौन कौन सा पाठ्यक्रम आएगा वो यहाँ स्पष्ट रूप से दे रखा है। यदि आपको तो भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप अपने विद्यालय में अभिभावकों की अनुमति से जाकर पूछ सकते हो या फिर इसका पता लगा सकते हो। अन्य तरीके भी बहुत से हैं और यह जो टेस्ट होने वाला है इसका बहुत महत्व है बच्चों, तो आपको ये अच्छे से करना है जिससे कि आपके जो नंबर आएंगे अर्धवार्षिक परीक्षा का महत्व रखेगा ये, और यह नंबर आपके वार्षिक परीक्षा में भी जुड़ेंगे, ठीक है। यह जो नंबर है आपके वार्षिक परीक्षा में भी जुड़ने वाले हैं, इसलिए आपको इसको अच्छे से पढ़ना है, याद करना है और अच्छे से इसको करना है। और विषयवार पढ़ाए गए उपरोक्त पाठ की ऐसी विषय वस्तु जो हमारा घर हमारा विद्यालय के तहत समय सारणी में दी गई है से संबंधित प्रश्न ही पूछे जाएंगे। तो आपको जो अभी तक ऑनलाइन पाठ्यक्रम जो पढ़ाया जा रहा है उसके हिसाब से इसमें प्रश्न आएंगे। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे कि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।